हैलो फ्रेंड्स आइए स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रेस्पी पिटा रामी आज हम बनाने वाले हैं अर्वी की सबजी तो अर्वी की सबजी बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए आइए देख लेते हैं हमने 3-4 बड़े साइज के पयाज लिया है उसे छोटे छोटे टुकडों में लिए है दससे बारा लेसन की कलिया लिथी और। अद्रक और हरी मिर्च लिया है ने इसका अब हें हमें पेस्ट बना लेना हैं आप चाहें तो इसको सूखा पावडर भी बना सपते हैं या पाने डाल करके भी पीष सकते हैं पंचitect लिया हैं हमने और ये लिये है चार से पाझ कन होईरी जिसे बढ़ हें बीघत है हैं सरसो के दाने लिए हैं हमने चार चमज और हर इमिज अपने तिखा पन के हिसाअब से हम लिया है और दो से तीन टुकडा आध रखका लिया है अब इसे मिख्सिजार में रख करके पीस लेते हैं थोड़ा थोड़ा पाने डाल करके दो से तीन बार में हम सर्षो के पीसेंगे नहीं तो इसका अच्छा पेस्ट नहीं बन पायेगा तो देखिए सर्षो का पेस्ट बनके रेडी हो गया है और हमने वन केजी अर्वी लिया है अर्वी में देखिए अभी मिट्टी लगा हुआ है क्योंकि अभी तुरंत ये खेट से आ रहा है तो हम आपको दिखा दे रहे हैं अभी इसको हम साप पाने से धो करके छील करके सबजी के आकार में काट लेंगे तो अब हम पैन को गरम करते हैं और हमने दो से तीन बड़े चमछ तेल लिया है अब तेल हलका गरम हो चुका है इसमें हम सबसे पहले पंच फोरण जो मिठी के दाने लिए थे मिठी और कला जी जीरा तो पंच फोरण के दाने डाल देंगे पंचफोरन के दाने जब चटकने लगे तो अगर आपको तीखा खाना थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप लाल कुटी हुई मिर्च भी ले सकते हैं तो तेल गरम हो चुका है पंचफोरन और ऊरत की दाल की जो बड़ी बनाई हुई हमने उसको डाल करके भूम लेते हैं तीन से चार स्टेंड भूनने के बाद में हमको हरी मिर्च लंबे आकार में हमने काट करकी लिया था थोड़ा हमने इसमें हरी मिर्श कम ही लिया है क्योंकि हमने सरसों में भी हरी मिर्श को पिसकर पेश्ट बनाया है तो हरी मिर्श को भी अच्छे से चला लेंगे हरी मिर्श को भी चलाते हुए एक मिनिट हो गये हैं अब इसमें हम कटे हुए लहसन को डालेंगे और प्याज को प्याज और लहसन को पांसे छे मिनूट तक हमको भूनना है ताकि प्याज और लहसन अच्छे से ब्राउन हो जाएं और हमें इसमें थोड़ी सी नमक भी डाल देनी है आधे चम्मस डाल देंगे बाकी और जो नमक डालना है हमको बाद में डालना है तो नमक भी हमने डाल दिया है और प्याज भी हलका ब्राउन हो गया है अभी इसको हमको और भी भूनना है तो जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक चैनल को सबिस्क्राइब कर लिजिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेर भी करना बिल्कुल न भूले तो अब देखिए ब्याज और लोसुन दोने अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं अब इसमें हमें मसाले डालना है तो मसालों के लिए हमने मसाले को स्ूखा पाउडर बनाया था तो गरम मसाले डाल देते हैं और हंडी पाउडर एक चमच हमने हंडी पाउडर डाल दिया है क्यूंकि इतनी सबजी हमको 10 से 12 लोगों के लिए बनानी है अभी हमने सरसो के दानों का जो पेश्ट बनाया था उसे भी डाल करके अच्छे से भूनते हैं अर्वी के सब्जी में सरसो सबसे जरूरी इंग्रिडियंस होता है तो सरसो को बिल्कुल भी इसकीप न करें इस मसाले को हमें तेल छोड़ने तक लगातार चलाते हुए भूनना है चलाना बिल्कुल भी न बंद करें नहीं तो तली में मसाले चिपकने लगेंगे और जल भी जाएंगे तो चूले का फ्लेम मेडियम कर दे और लगातार चलाते हुए मसाले को भूनने अभी देखिए मसाला भी भून करके लगभग रेडी हो गया है और अब इसमें हमें अर्बी डाल देना है अर्बी डाल करके अच्छे से मसालों में मिक्स करेंगे अर्बी को हमें मसालों के साथ ज़्यादा भूनना नहीं होता है क्योंकि मसाले भून गए हैं कि तो मसालों के सांथ मिक्स करेंगे और 8-10 तरह इसी तरह से चलाते रहेंगे बि देखे सब्zie अच्छे से मिक्स हो गई है अब इसमें अवश्यक्ता के हिसाप से पाने डाल देना है पानी हमको सब्जी जितना हमको बनाना है करी उसी हिसाब से थोड़ा ज्यादा डालना है क्योंकि अरवी की सब्जी बनने में पानी थोड़ा ज्यादा लगता है तो अभी देखिए हमने दो से तीन गिलास पाने डाल दिया है अरवी में क्योंकि जब कम हो जाएगा तो पानी डाल देंगे और नमक हमें टिष्ट के अकोडिंग डाल देना है उसके बाद सब्जी को ढख करके 15-20 मिनुट के लिए छोड़ दें बीच बीच में चार से पांच मिनुट के अंतराल में चेक कर लेंगे तो देखिए हम चेक कर रहे हैं अभी सब्जी पकी नहीं है और हल्दी भी थोड़ा हमको कम लग रहा है साथ तो थोड़ा और हम हल्दी पाउडर डाल देंगे तो सब्जी को पकते हुए लगभग 15-20 मिनुट हो गए हैं और सब्जी भी बन करके रेडी हो गई है अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं तो अर्वी की सब्जी खाईए आनंद लेजिए और यह रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर आपको क्टेते हैं जरूर दो गर्णिए लेटा कर लेटी खाईए झाल लेटा इसे हम सर्वे में बाउल ठता लेटा घ्ल देते हैं घर प्योंको सब्दाने पर लेटाए जरूर।